आज मैं आपको इस वीडियो में कक्षा बारहवीं के हिंदी के पेपर को सोल्व करवाऊंगा, जो एग्जाम 30 नवंबर 2022 को हुआ था। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब क्वेश्चन पेपर देखते हैं। ये है वो क्वेश्चन पेपर जो 30 नवंबर 2022 को हुआ था। विद्यार्थी मूल्यांकन SAT-2 नवंबर 2022, विषय हिंदी कोर और कक्षा जो है बारहवीं है। और पहला क्वेश्चन देखें, पहला क्वेश्चन है हनुमान के आगमन से करुण रस में किस रस का समावेश हुआ? तो इसका आंसर जो है वो है ऑप्शन नंबर ग, वीर रस। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है निराला के अटलिकाओं को क्या कहा है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ग, आतंक भवन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, कस्टम अधिकारी सुनील दास गुप्त ने अपने अपना वतन किसे कहा है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर क, ढाका। उसके बाद है next question, question number four, Gita में किस लोक को सुधारने के रास्तों रास्ते का वर्णन किया गया है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर घ, क एवं ख दोनों। तो घ ऑप्शन जो है आपका आंसर है। उसके बाद है सीरीज के वृक्ष कैसे होते हैं? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर घ, बड़े और छायादार। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, मत प्लस एक में कौन सी संधि है? तो इसका आंसर है वृद्धि संधि। वृद्धि संधि जो है इसका आंसर है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवन, किसी घटना, समस्या या मुद्दे की गहन छानबीन और विश्लेषण को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर है रिपोर्ट। सातवें क्वेश्चन का आंसर है रिपोर्ट। उसके बाद है next question, question number eight, सच्चे भक्त की पहचान क्या होती है? तो आंसर देखें, जो सच्चा भक्त बन जाता है तो उसकी समय की कोई पहचान नहीं बचती, सिर्फ रह जाता है उसके इष्ट के प्रति प्रेम, उसका इष्ट। इसके आंसर जो है मैंने नोटबुक में लिखे हुए हैं, थोड़ी देर में मैं आपको क्वेश्चन पेपर पूरा दिखाकर इसके आंसर, सभी आंसर मैं आपको नोटबुक पर दिखाऊंगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, Charlie Chaplin की पहली फिल्म कौन सी थी? तो इसका आंसर है मेकिंग ए लिविंग, जो 1914 में रिलीज हुई थी। उसके बाद है next question, question number ten, Safia Lahore में कितने दिन रुकी? तो इसका आंसर है पंद्रह दिन। इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूं कि क्वेश्चन कौन-कौन से हैं और उसके बाद मैं इसके आंसर दिखाऊंगा आपको जो मैंने नोटबुक में इसके आंसर लिखे हुए हैं। एन ने अपने थैले में क्या-क्या रखा था और क्यों, यह है क्वेश्चन नंबर इलेवन। और उसके बाद है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नमक ले जाने के बारे में सफिया के मन में उठे द्वंद्वों के आधार पर उनकी उसकी दो मुख्य चारित्रिक विशेषताएं बताएं।
उसके बाद है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सीरीज के फूल निबंध का मूल भाव संक्षिप्त शब्दों में लिखें। यह है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। और लास्ट क्वेश्चन है आपका, लक्ष्मण ने श्री राम के लिए किन कष्टों को सहा था, स्पष्ट करें। अब मैं आपको इनके आंसर दिखाता हूँ। सभी आंसर मैंने लिखे हुए हैं और जो क्वेश्चन नंबर एट का जो आंसर था वो भी है यहाँ पर। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है वो है एन ने अपने थैले में क्या क्या रखा था और क्यों। तो आंसर देखिए अब इसका। एन ने सबसे पहले अपने बैग में एक डायरी ठूसी, उसके बाद उसने कलर रुमाल, स्कूली किताबें, एक कंघी और कुछ पुरानी चिट्ठियां थैले में डाली। इस तरह की अजीबोगरीब चीज़ें रखने के कारण अज्ञातवास जाने के विचार को बताता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नमक ले जाने के बारे में मन में उठे द्वंद्वों के आधार पर उसकी दो मुख्य चारित्रिक विशेषताएं बताएं। तो आंसर देखें, सिख बीबी के लिए लाहौर से नमक ले जाने के बारे में साफिया के मन में द्वंद्व उठता है। इस द्वंद्व से उसकी कई चारित्रिक विशेषताएं उभरती हैं। आंसर देखें, साफिया अपने वादे की पक्की है, वह सैयद है और सैयद कभी वायदा करके झुटलाते नहीं, वह जान देकर भी वायदा पूरा करने के प्रति संकलित है। दूसरा है इसका, दूसरी विशेषता जो है वो है पहले वह नमक छिपा कर ले जाने की, ले जाने का विचार करती है, पर यह विचार उसे जचता नहीं और वह कस्टम वालों को नमक की पुड़िया दिखा देती है। इसे पता चलता है कि वह लुका छिपा कर काम करने में विश्वास नहीं करती। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सीरीज के फूल निबंध का मूल भाव संक्षिप्त शब्दों में लिखें। आंसर देखें, सीरीज के फूल शीर्षक निबंध कल्पलता से उद्धत है। इसमें लेखक ने आंधी, लू और गर्मी की प्रचंडता में भी बच्चे की तरह अविचलित होकर कोमल फूलों का सौंदर्य बिखेर रहे सीरीज के माध्यम से मनुष्य का जीवन और कलह के बीच धैर्यपूर्वक लोगों के लिए चिंता कर्तव्यशील बने रहने को महान मानव की मूल्य के रूप में स्थापित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, लक्ष्मण को श्री राम के लिए किन किन कष्टों का को सहा था, स्पष्ट करें। आंसर देखें, लक्ष्मण ने श्री राम जी के लिए अनेक कष्ट सहे। वे अपने माता पिता को छोड़कर उनके लिए वन में वन के कष्ट सहे। अयोध्या का सुख वैभव त्याग दिया। वे वन में राम के साथ रहकर अलग अलग प्रकार की मुसीबतें सहते रहे। ये था आपका क्लास ट्वेल्थ का हिंदी के पेपर का सॉल्यूशन, जो पेपर 30 नवंबर 2022 को हुआ था। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।